Hello friends, Seema kitchen blog में आप सभी का स्वागत है। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करते हैं कि आप लोग ठीक होंगे। तो आज हम बनाने चल रहे हैं Chawal ke Aate ka Fara, जो कि एकदम नई रेसिपी है। तो उसके लिए हमने एक कप उड़द का दाल लिया है और उसको अच्छे से हम दो तीन पानी खूब में धुल लेंगे। और इसके बाद हम हम उसको दाल को धुल लेते हैं अच्छी तरह से। दाल को हमने धुल लिया है और हम पानी डाल देंगे, उसको भिगो कर रख देंगे। अब हम एक कप चना के दाल लिए हैं और उसमें पानी डाल देंगे और उसको अच्छी तरह से धुल लेंगे दो तीन पानी। दो तीन पानी हमने दाल को धुल लिया है। अब उसको हम पानी डालकर रख देंगे भिगो कर, जो कि हम कम से कम छः से सात घंटे के लिए रखेंगे। और देखिए हमारी दाल फूल गई है अच्छी तरह से और हम चल रहे हैं पीसने इसको। इसके लिए हमने तीन लहसुन की कलियाँ ली हैं, दो हरी मिर्च, अदरक का टुकड़ा और इसके बाद दाल लेंगे हम। थोड़ा थोड़ा दाल उसमें डालेंगे दोनों मिक्स करके और चल रहे हैं हम पीसने की तरफ। तो दाल को हमने पीस लिया है और बाकी बची हुई दाल भी हम डालकर मिक्सर जार में पीस लेते हैं। तो हमने दाल को पीस लिया देखिए। तो हम डालेंगे हल्दी एक चम्मच, हींग और हरी धनिया। अब इसको हम मिला लेंगे। नमक डालेंगे हम इसमें स्वाद अनुसार। अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे। अब इसे रख देते हैं ढककर और आटा लेते हैं हम दो कप चावल का और इसको पानी डालकर थोड़ा थोड़ा हम सॉफ्ट डो बनाएंगे और इसमें नमक डालेंगे थोड़ा सा। तो हम आटे को गूँथ लेते हैं। तो अब हमको आटे को तैयार करना है। हमारा डो बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम इसकी लोइयाँ बना लेते हैं छोटी छोटी और लोइयाँ बना के अब हम तैयार कर लेंगे। तो हम इसको रोटी की तरह बना लेते हैं। इसके बाद एक गिलास की सहायता से हम इसे काट लेंगे। तो दूसरी रोटी भी हम बेल कर तैयार कर लेते हैं और इसकी इसे भी हम काट लेते हैं गिलास की मदद से। और इसमें एक एक चम्मच भर करके हम इस तरह से बनाएंगे इसको मोड़कर।
तो सभी में, सभी को हमें इस तरह बना लेना है। तो बनकर हमारा तैयार हो गया। अब कढ़ाई रखेंगे हम और तेल एक बड़ा चम्मच डालेंगे और चारों तरफ़ को तेल अच्छे से फैला देंगे और फिर इसमें एक एक करके हम रखेंगे।
ऐसे ऐसे करके और इसके बाद हम फ्राई एक एक करके उसमें डालेंगे।
सारा फरा हम एक एक करके ऐसे डाल देते हैं। तो दोस्तों, आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा कि आप लोग कहाँ से हमारी रेसिपी देख रहे हैं और शेयर भी कीजिएगा। देखिए हमने सारा फरा रख दिया इकट्ठा। अब हम इसको थाली से ढकेंगे। थाली से ढकेंगे और दो मिनट के लिए मीडियम आंच पर इसको हम गर्म होने देंगे। जब हमारी इस तरह से करके थोड़ा थोड़ा डालेंगे। तो देखिए हमने पानी डाल दिया है। तो देखिए हमने पानी इस तरह डाल दिया है। अब इसको हम कम से कम पाँच मिनट तक मीडियम पे पकने देंगे। इसके बाद हम फिर फ्लेम को धीमा कर देंगे और दस मिनट तक ऐसे पकाएँगे। इसके बाद देखिए हमारा फरा पककर तैयार हो गया है। अब इस स्टेज पर हम इसे ढक देंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और दो मिनट बाद फिर हम खोल कर इसको चेक करेंगे तो एकदम हमारा फरा बनकर रेडी हो गया है। तो देखिए अब बनकर तैयार हो गया है, इसका कलर चेंज हो गया है। तो अब ऐसे एक एक करके हम निकालेंगे। देखिए इतनी आसानी से निकल जा रहा है। इसको देखिए बिल्कुल भी कढ़ाई में नहीं।
एक एक करके और देखिए हमारा फरा कितना अच्छा लग रहा है। तो आप लोग ज़रूर बनाइएगा एक बार।